विजिलेंस दफ्तर में करीब तेरह घंटे की लंबी पूछताछ के बाद IAS Ramvilas Yadav को गिरफ्तार कर लिया गया है। विजिलेंस ने उन्हें कोर्ट में पेश किया, जहां से उन्हें चौदह दिन की न्यायिक हिरासत में भेज दिया गया है। Ram Vilas Yadav ने किसी भी सवाल का वाजिब जवाब नहीं दिया है। इसके लिए विजिलेंस उनकी पुलिस कस्टडी रिमांड भी मांगेगी। इसके लिए कोर्ट में बाद में प्रार्थना पत्र दिया जाएगा। चलिए अब आपको बताते हैं कि ये पूरा मामला क्या है। आय से अधिक संपत्ति रखने के मामले में आरोपी IAS Ramvilas Yadav बुधवार को ढाई साल के बाद विजिलेंस के सामने पेश हुए थे। इस मामले में डायरेक्टर विजिलेंस अमित सिन्हा ने बताया कि उन्होंने विजिलेंस अफसरों के किसी भी सवाल का वाजिब जवाब नहीं दिया है। उनकी पत्नी को भी वहां पर बुलाया गया, लेकिन उन्होंने भी आने से इनकार कर दिया। उनसे बुधवार देर रात करीब दो बजे तक पूछताछ की गई। इसके बाद दो पंद्रह पर उन्हें गिरफ्तार कर लिया गया। आपकी जानकारी के लिए बता दें कि Uttarakhand के 22 वर्षों के इतिहास में तमाम IAS अधिकारियों पर भ्रष्टाचार के आरोप लगे हैं। उनकी विभिन्न एजेंसियों ने जांच भी की है, लेकिन ये पहला मौका है जब कोई IAS गिरफ्तार हुआ और फिर उसे जेल भेजा गया। इससे पहले एक पूर्व IAS भ्रष्टाचार के आरोप में बर्खास्त जरूर किए जा चुके हैं। तो इस पूरे मामले को लेकर आपका क्या कुछ कहना है, हमें कमेंट करके जरूर बताएं।